Hello everyone, welcome. I hope you are doing well. So okay, so यहाँ पे आज ये जो वीडियो है वो रिलेटेड है टू solid state chemistry में। आपने देखा होगा कि हमने काफ़ी टॉपिक्स कवर किए थे solid state chemistry में और मैंने हर टॉपिक में कुछ ना कुछ शॉर्ट ट्रिक से ही आपको उस टॉपिक को लर्न करवाया था, अंडरस्टैंड करवाया था। तो मैं कोशिश करूंगा कि जितने भी हमारे कुछ इंपॉर्टेंट टॉपिक रहते हैं इसी solid state chemistry में, उसमें कुछ ना कुछ ट्रिक लेकर आऊं कि जिससे आप उस टॉपिक को अच्छे तरीके से समझ सको, राइट। तो आज का जो टॉपिक है वो है हमारे पास वॉइड्स। आपने वॉइड्स देखा होगा, tetrahedral void सुना होगा, octahedral void सुना होगा। तो इन सभी को हम यहाँ पे समझेंगे कुछ ना कुछ रिलेट करके, राइट। ओके, तो स्टार्ट करते हैं। ओके, सो यहाँ पे जो हमारे पास वॉइड्स होती है, वॉइड का मतलब होता है हमारे पास एम्प्टी स्पेस। एम्प्टी स्पेस, जो खाली स्पेस होती है बच जाती है, उसको बोलते हैं वॉइड। जैसे एग्जाम्पल के लिए, जैसे यहां पे मैं, मैंने फोर बॉल्स रख दी, उसको आप इन चारों को मैंने आपस में जोड़ दिया। इसके नीचे एक और लेयर मैंने रखी, यहां पे, यहां पे मैंने थ्री बॉल्स डाल दी, एक और लेयर रखी, यहां पे मैंने टू बॉल्स डाल दी, एक और रखी, यहां पे एक रख दी मैंने। ओके, अब यहां पे जब इन सब ये आपस में मर्ज होंगी, इकट्ठे होंगी, मतलब ये शेप बनेगी, अगर इनकी ऐसी अगर अरेंजमेंट होगी जैसे मैंने यहाँ पे रखा है, तो क्या होगा, इनके बीच में ना ये खाली स्पेस रह जाएगा। ये देखो जो ऐसे मैं मार्क कर रहा हूं, ओके, ये खाली स्पेस रह जाएगा और इसी खाली स्पेस को आप बोलते हो वॉइड। इसी खाली स्पेस को आप बोलोगे void, that is empty space, ये जो चीज है, राइट। तो यहां पे जो हमारे पास वॉइड होती है वो दो तरह की होती है। एक तो होती है हमारे पास टेट्राहेड्रल और दूसरी होती है हमारे पास इसी में ही octahedral. Short form is TD and इसकी शॉर्ट फॉर्म है OH। ओके, तो अगर बात की जाए tetrahedral void और octahedral void के डिफरेंस के बीच में, मतलब क्या डिफरेंस है मेजर, तो आपने देखा होगा सबसे पहले हम बात करते हैं टेट्राहेड्रल की। तो ऐसा कौन सा मॉलिक्यूल है जिसकी ज्योमेट्री टेट्राहेड्रल स्ट्रक्चर जैसी है? सबसे सिंपलेस्ट कौन सा है, आपकी जुबान पे होगा, याद होगा, क्या है, C H four molecule. C H four molecule. इसमें क्या होता है, कार्बन के अराउंड फोर हाइड्रोजन्स होते हैं, राइट। तो वैसे भी टेट्रा का मतलब क्या होता है, फोर होता है। तो यहां पे इसको रिलेट करो तो tetrahedral void कैसे बन सकती है कि अगर हमारे पास ऐसे ही स्फेयर हो और वो हमें कितने चाहिए, चार चाहिए, तो उसको चारों स्फेयर को ऐसे अरेंज किया जाए कि वहां पे एक वॉइड जनरेट हो, तो उसको वॉइड को बोलते हैं हम tetrahedral void, राइट। तो यहां पे हमारे पास कैसे बना सकते हैं tetrahedral void, अगर हमारे पास ऐसे थ्री स्फेयर हो ऐसे थ्री स्फीयर हो, राइट, और जो फोर्थ स्फीयर हो वो इसके ऊपर हो, तीनों के ऊपर हो। जैसे हमने लेट कर लिया कि पहले हमने एक लेयर बनाई, एक लेयर कैसे बन सकती है तीनों स्फीयर को लेके, मैंने इसको ऐसे अरेंज कर दिया। एक यहाँ पे देखो Void बन रही है ना, फिर क्या किया मैंने तीन बॉल्स के ऊपर एक चौथी बॉल जो रह गई है वो उसके ऊपर रख दी। इतना करने से क्या हुआ कि यहाँ पे देखा, देखने से मिलेगा कि यहाँ पे एक जनरेट हो जाएगी Void, तो उस Void को आप बोलोगे कि वो क्या है, Tetrahedral void. टेट्रा मतलब चार स्फीयर को लेके उसको ऐसे अरेंज किया कि वहां पे एक Void जनरेट होगी, एम्प्टी स्पेस जनरेट होगा, उसको बोला Tetrahedral void. अब बात करते हैं Octahedral void की। कोई मॉलिक्यूल बताओ जिसका, जिसकी ज्योमेट्री ऑक्टाहेड्रल हो। ऑक्टाहेड्रल का मतलब क्या हो, क्या हो सकता है कि जैसे यहां पे कितने एटम्स चाहिए, सराउंडिंग एटम्स कितने चाहिए कि हमारे पास ऑक्टाहेड्रल ज्योमेट्री हो, जैसे सिक्स हो, ओके। अगर सिक्स, अगर हमारे पास सेंट्रल एटम के अराउंड सिक्स एटम अटैच्ड हो जाएं तो उस मॉलिक्यूल की जो ज्योमेट्री होती है वो क्या होती है, ऑक्टाहेड्रल ज्योमेट्री होती है, राइट। कोई भी मॉलिक्यूल कंसीडर कर लो। अब यहाँ पे ऑक्टा का मतलब क्या हो गया, फिर सिक्स हमें स्फीयर चाहिए, जैसे यहाँ पे फोर चाहिए थे, यहाँ पे हमें सिक्स चाहिए, तो सिक्स स्फीयर को ऐसे अरेंज करो कि वहां पे कुछ ना कुछ Void जनरेट हो और उस Void को बोलोगे Octahedral void. तो जैसे यहाँ पे हमने क्या किया, फर्स्ट लेयर में मैंने चार स्फीयर ऐसे अरेंज कर दिए, एक के नीचे एक और दूसरे के नीचे दूसरा। अब यहां पे चार तो ऐसे हो गए, जो फोर्थ होगा वह वो मैंने क्या कर दिया, ऊपर रख दिया ऐसे, और जो फिफ्थ होगा वो क्या कर दिया मैंने, इन लेयर के नीचे रख दिया, इन लेयर के नीचे रख दिया। समझ लग गया अब क्या है। सबसे पहले हमने चार स्फीयर अरेंज किए, एक को हमने जो फोर्थ था वो ऊपर रख दिया, फिफ्थ को इन, इन चारों के नीचे रख दिया, ओके। तो इन सभी के बीच में एक Void जनरेट होगी ऐसे, उसको बोलोगे आप Octahedral void, राइट। तो ये था इनका मेजर डिफरेंस कि ऑक्टाहेड्रल में। तो यहां पे पता लग गया कि हमारे पास जो कोऑर्डिनेशन नंबर होगा इन केस ऑफ टेट्राहेड्रल वो क्या होगा, फोर होगा, और in case of octahedral coordination number will be six. Coordination number का मतलब क्या होता है कि कितने हमारे पास, कोऑर्डिनेशन नंबर का मतलब क्या होता है कि एक स्फीयर कितने अनदर स्फीयर के साथ अटैच्ड है। जैसे यहां पे हम बात करें, ये एक ये, ये मैंने स्फीयर कंसीडर कर लिया, अब ये स्फीयर कितने स्फीयर के साथ अटैच्ड है, कितने के साथ लिंक है इसका, एक तो इसके साथ लिंक है वन टू, और ये इसके ऊपर जो रखा होगा थ्री, और ये as a itself that is four, ठीक है। अब यहां पे बात करें तो यहां पे अगर इस स्फीयर की बात करें तो ये स्फीयर कितने स्फीयर के साथ अटैच्ड है, वन टू थ्री, और ये इसके ऊपर और इसके नीचे, और ये एज ए इटसेल्फ। तो यहाँ पे सिक्स हमें कोऑर्डिनेशन नंबर का मतलब क्या है, सिक्स हमें स्फीयर चाहिए तभी ऑक्टाहेड्रल जनरेट होगी Void, और हमें यहाँ पे फोर अगर कोऑर्डिनेशन नंबर होगा, फोर स्फीयर अगर हमें चाहिए तो क्या जनरेट होगी, Tetrahedral void, बस।
ओके, ये अब डिफरेंस आपको पता लग गया होगा। अब क्या क्या तो अब क्या करते हैं एग्जाम में ना, एग्जामिनर क्या करता है, आपको ये ऐसा कुछ क्यूबिक स्ट्रक्चर दे देगा। ये मैंने लेट कर लिया एफसीसी लैटिस, कोई भी लैटिस दे देगा। ज्यादातर जो क्वेश्चन आता है वो एफसीसी पे ही आता है कि एफसीसी लैटिस में कि नंबर ऑफ Tetrahedral voids कितनी हो सकती है, Octahedral voids कैसे डिटेक्ट कर सकते हो, लोकेशन क्या हो सकती है, ये सभी क्वेश्चन ही आपको पूछते हैं, अदरवाइज यहां से कुछ भी क्वेश्चन नहीं मिलता, ठीक है। अब यहां पे यही इंपॉर्टेंट थे कि कैसे आप लोकेट कर सकते हो Void को, कितनी हमारे पास कोऑर्डिनेशन नंबर क्या होता है वॉइड्स में और वो कितने टाइप्स की होती हैं, बस यही क्वेश्चंस आते हैं। अब यहाँ पे जैसे यहाँ पे मैंने एफसीसी लैटिस कंसीडर कर लिया, और एक चीज और गाइस, जितनी भी मैं हमने डिस्कस की थी Solid State Chemistry पे वीडियो जितनी भी है, अगर आपने वो अभी तक नहीं देखी है तो मैं क्या करूंगा, Solid State Chemistry भी एक playlist बना दूंगा, जनरेट कर दूंगा, और उस playlist का लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में होगा, वहां से आप देख सकते हैं, और या फिर आई बटन पर क्लिक करके भी वहां, वहां से आप देख सकते हैं। ओके, अब यहां पे एफसीसी लैटिस है हमारे पास। एफसीसी में क्या होता है कि जो हमारे पास लैटिस पॉइंट्स हैं वो कॉर्नर्स पे होते हैं, एज वेल एज हर हमारे पास फेस के सेंटर पे होते हैं। इतना हो गया। अब यहां पे, यहां पे देखना कि हमारे पास कौन सी Void जनरेट होगी, टेट्राहेड्रल हो सकती है कि Octahedral, वो हमने देखना है। अब यहां पे आपने एक चीज याद रखनी है कि जो Tetrahedral void होती है वो कैसे बनती है। यहां पे मैं लिख देता हूं, जो Tetrahedral void होती है इज प्रेजेंट, इज प्रेजेंट, अगर हमने लोकेट करना हो, पता लगाना हो, तो वो मैं आपको बता रहा हूं। Tetrahedral void is present between, exactly between, exactly between corner, corner and body centre, corner and body centre. अब कैसे यहां पे इसका मतलब क्या है, अब यहां पे जो, जो Void जनरेट होगी ना वो टेट्राहेड्रल होगी। कैसे हो सकती है, अब यहां पे तो कॉर्नर की बात हो रही है ना, कॉर्नर, ये हमने कॉर्नर ले लिए जैसे, ओके। अब कॉर्नर और बॉडी सेंटर के बीच में जो Void होगी ना वो होगी Tetrahedral void. अब यहां पे ये एक बॉडी मैंने कंसीडर कर ली एज अ क्यूब, क्यूब क्या है, एक बॉडी है, इसका एक सेंटर होगा जिस, जिसको हम बोलेंगे बॉडी सेंटर। लेट कर लिया मैंने, ये है हमारे पास बॉडी सेंटर, ओके, ये क्या है, बॉडी सेंटर है। अब यहां पे ये जो बॉडी सेंटर है और जो कॉर्नर्स हैं, ये वाले जो कॉर्नर्स हैं और ये बॉडी सेंटर, इसके बीच में जो Void होगी ना वो होगी Tetrahedral void. ये है Tetrahedral void. अब कैसे देखो, Tetrahedral void के लिए हमें चार स्फीयर चाहिए, मतलब कोऑर्डिनेशन नंबर कितना चाहिए, फोर चाहिए। सबसे पहले जो इस Void के बिल्कुल नजदीक होंगे ना लैटिस पॉइंट, उनको इनके साथ लिंक कर दो। कैसे, यहां पे देखो, ये Void इसके नजदीक है इस कॉर्नर के साथ, ओके, इसके साथ तो नजदीक ही नहीं है तो इसको छोड़ दो। एक तो ये हो गया, इस Void के बिल्कुल सामने एक ये वाला फेस है तो इसको कनेक्ट कर दो ऐसे, दूसरा, इस वॉइड के जस्ट ऊपर ये जो फेस है इसको कनेक्ट कर दो। एक ये हो गया, लास्ट रह गया। लास्ट क्या होगा, ये जो वॉइड होगी इसके जस्ट फ्रंट पे ये जो फेस है, ये वाला फेस, इसके, इसका भी, इसके सेंटर पे भी एक हमारे पास क्या होगा, लैटिस पॉइंट होगा। तो हमने ये लेट कर लिया, ये होगा। तो ये होगा, ये जो वॉइड है ये क्या होगी फिर एग्जैक्टली tetrahedral void. कैसे बनी, बॉडी सेंटर और कॉर्नर्स के बीच में, एग्जैक्टली बीच में जो हमारे पास जो वॉइड जनरेट हो रही है वो क्या है, tetrahedral void है। इस समझ आ गया। और वो हमने कैसे लिंक करना था, जो इसके बिल्कुल ही कॉन्टैक्ट में है, बिल्कुल ही क्लोज में है, उनको इसके साथ कनेक्ट कर दिया। एक तो ये वाला, ये और ये और ये, बस। तो हमें चार ही स्फेयर चाहिए थे, वन टू थ्री एंड फोर। तो फोर स्फेयर के साथ जो जनरेट होता है हमारे पास वॉइड, वो क्या होती है, टेट्राहेड्रल, बस इतना था। ओके, तो अब बात करते हैं एफसीसी लैटिस में ही, ये एफसीसी है, फिर मैंने कंसीडर कर लिया। यहाँ पे octahedral void हम कैसे लोकेट कर सकते हैं, कैसे हम उसको फाइंड आउट कर सकते हैं। तो जैसे यहाँ पे क्या था टेट्राहेड्रल में कि हमारे पास बॉडी सेंटर और कॉर्नर के बीच में एग्जैक्टली बिटवीन हमारे पास क्या थी, tetrahedral void थी। अब क्या होगा कि एफसीसी में एग्जैक्टली सेंटर पे ही हमारे पास क्या होती है, octahedral void होती है। कैसे होती है, अब ऑक्टाहेड्रल के लिए हमें क्या चाहिए, सिक्स स्फीयर चाहिए, सिक्स लैटिस पॉइंट चाहिए, उनको कनेक्ट कर देना, वो क्या होगा हमारे पास octahedral void होगी। तो यहाँ पे देखो ये एग्जैक्टली क्या है हमारे पास सेंटर है एफसीसी का, एग्जैक्टली सेंटर है, राइट। अब यहां पे इसको कनेक्ट कर दो इसके साथ, इसके साथ, इसके साथ, यहां पे इसके साथ, और ये ऊपर जो है, बस ये क्या होगी हमारे पास ऑक्टाहेड्रल, ये क्या होगी octahedral void होगी। जैसे यहां पे आप स्क्रीन पे देख रहे होंगे टेट्राहेड्रल और ऑक्टाहेड्रल दोनों देख रहे होंगे, ठीक है, एग्जैक्टली ऐसे ही बनता है। बट यहाँ पे तो ये चीज बनाने की जरूरत नहीं है कि ऐसे ट्रायंगल बना है कि मतलब ये ऐसे शेप बनी, वो बनाने की जरूरत नहीं है। बस आपको लोकेट करना आना चाहिए, फाइंड आउट करनी आनी चाहिए लोकेशन किसी भी लैटिस पॉइंट में कोई भी टेट्राहेड्रल या octahedral void, राइट। अब यहां पे आपने याद रखना है कि जो ऑक्टोहेड, octahedral void होती है वो कैसी होती है, exactly between in the FCC lattice, सिर्फ सेंटर ही देखना आपने एफसीसी में, वही आपके क्या होगी ऑक्टाहेड्रल होगी। तो यहां पे क्या है, यहां पे इस फेस का जो लैटिस पॉइंट उसको हमने कनेक्ट किया, यहां पे जो लोअर फेस है इसका जो यहां पे सेंटर है लैटिस पॉइंट उसके साथ कनेक्ट किया, अपर फेस के साथ कनेक्ट किया, यहां पे राइट साइड पे कनेक्ट किया, आगे और पीछे इसके साथ कनेक्ट कर दिया। ये क्या हो गया हमारे पास octahedral void in FCC lattice. इन इतना समझ आ गया। अब यहां पे मैं क्या कर सकता हूं, यहां पे भी octahedral void आपको देखने को मिल सकती है। कैसे मिल सकती है, हमें क्या चाहिए, सिर्फ उस वॉइड को सिक्स स्फीयर के साथ ही कनेक्ट करना ना। अब यहां पे इसको इसके साथ भी कनेक्ट कर सकते हैं, वन टू, इसके जस्ट नीचे फोर, इसके जस्ट लेफ्ट के साथ, वन टू थ्री फोर, इसके राइट साइड पे भी तो होगा ना, इस ऐसे ही एक क्यूब होगा, उसका भी एक सेंटर होगा, वहां पे भी हमारे पास लैटिस पॉइंट होगा, तो इसके यहाँ पे सेंटर पे भी ऐसे ही होगा, उसके साथ कनेक्ट कर दिया। इसके जस्ट ऊपर भी एक लैटिस पॉइंट हो सकता, यूनिट सेल हो सकता ना, तो यहाँ पे एक लैटिस पॉइंट होगा, उसको भी कनेक्ट कर दो। तो one two three four five and six, तो इसके साथ भी सिक्स से हमारे पास क्या है, लैटिस पॉइंट कनेक्ट होगी इस Void के साथ, तो ये भी क्या है, Octahedral void होगी। तो आपने ये भी देखना है कि एज के सेंटर पे भी हो सकती है हमारे पास octahedral void in case of FCC lattice. तो यहां पे एक दूसरी लोकेशन आप डाल सकते हो कि पहली लोकेशन क्या थी, एफसीसी लैटिस में ही एग्जैक्टली सेंटर पे ऑक्टाहेड्रल मिल सकती है, और दूसरी क्या हो सकती है, एज सेंटर पे, एज सेंटर प्लस आप बॉडी सेंटर भी लिख सकते हो। बस ये होगी दो locations for the octahedral void in case of FCC lattice. अब एक मोस्ट इंपॉर्टेंट लास्ट चीज है इस टॉपिक में जो आपको क्वेश्चन की फ्रेम में पूछ सकते हैं, क्वेश्चन में पूछ सकते हैं एज ए एमसीक्यू, कि हमारे पास नंबर ऑफ Tetrahedral वॉइड्स या number of octahedral voids in FCC lattice में कितनी हो सकती है, कितनी पॉसिबल हो सकती है नंबर ऑफ, राइट। तो यहां पे फर्स्ट लिखो, हम बात करेंगे Octahedral वॉइड्स में, number of octahedral voids in FCC lattice कितनी होती है, जितने हमारे पास लैटिस पॉइंट्स होते हैं ना एफसीसी के केस में, मतलब जितनी जेड की वैल्यू होती है, जेड की वैल्यू मैंने आपको याद करवाई थी ना एक ट्रिक से कि बीसीसी में जेड की वैल्यू क्या होती है, एफसीसी में क्या होती है, सभी में, ठीक है। तो जो हमारे पास जितने भी नंबर ऑफ लैटिस पॉइंट्स होते हैं एफसीसी के केस में, उतने ही हमारे पास क्या होती हैं एफसीसी के केस में Octahedral वॉइड्स होती हैं। जेड की वैल्यू क्या होती होती है हमारे पास एफसीसी के केस में, फोर होती थी, क्योंकि इसमें एफसीसी के केस में हमारे पास नंबर ऑफ लैटिस पॉइंट जो टोटल थे वो कितने आते थे, फोर आते थे, राइट। तो हमारे पास जो एफसीसी के केस में नंबर ऑफ Octahedral वॉइड्स होती है वो किसकी इक्वल होती है, नंबर ऑफ लैटिस पॉइंट्स के equal, number of lattice points के इक्वल, और वो कितने थे, फोर। तो हमारा, हमें ये पता लगा कि एफसीसी के केस में टोटल जो Octahedral वॉइड्स बन सकती हैं, पॉसिबल हो सकती हैं, वो कितनी हो सकती है, मैक्सिमम फोर हो सकती हैं, राइट। अब बात करते हैं Tetrahedral वॉइड्स की, कि हमारे पास एफसी के, एफसीसी के केस में Tetrahedral वॉइड्स कितनी हो सकती हैं। तो क्या करना आपने, two multiply octahedral voids in FCC, वो कितना आ जाएगा, two into four, that is exactly equal to eight. तो जो हमारे पास नंबर ऑफ Tetrahedral वॉइड्स होती हैं वो क्या होती हैं, two times of octahedral voids in case of FCC, that is equal to eight. तो ये काफी इंपॉर्टेंट था, आपको एमसीक्यू में क्वेश्चन पूछ सकते हैं कि नंबर ऑफ Octahedral वॉइड्स कितनी हो सकती हैं या नंबर ऑफ Tetrahedral वॉइड्स कितनी हो सकती हैं एफसीसी के केस में। दूसरा क्वेश्चन आपको ये ऐसे ही ये ऐसी फॉर्म बना के दे सकते हैं, आपको लोकेट करना आना चाहिए, राइट। दूसरा क्वेश्चन और आ सकता है कि हमारे पास कोऑर्डिनेशन नंबर क्या हो सकता है in case of octahedral and tetrahedral के केस में। बस ये ऐसे क्वेश्चन आपको पूछ सकते हैं वॉइड्स के टॉपिक में। सो दैट्स इट, यही थी हमारे पास video on voids in case of solid state chemistry. I hope अब आपको सब कुछ समझ आ गया होगा वॉइड्स के ऊपर। सो आई होप ये वीडियो आपको काफी हेल्पफुल रही होगी। तो ऐसे ही वीडियोस के लिए प्लीज चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Happy learning.